मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Asian Games की। हॉकी इंडिया ने अपनी मेन और विमेन टीम का Asian Games के लिए कंप्लीट Schedule कर दिया है रिलीज, और उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। वहीं बात की जाए तो Asian Games 23 सितंबर से शुरू होकर 8 अक्टूबर तक चलने वाले हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे भारत की मेंस टीम के कंप्लीट Schedule की, जिसमें हम आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं कि भारतीय टीम का मुकाबला किस दिन होगा, किस टीम के खिलाफ होगा और वो मैच भारतीय समय अनुसार आप किस समय देख पाएंगे। लेकिन उससे पहले बात की जाए तो इंडियन मेंस टीम ने कल ही के दिन अपनी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी का चौथा टाइटल जीता और अब उसके बाद उनकी नज़र ज़रूर रहेगी Asian Games के गोल्ड मेडल पर, क्योंकि अब next major tournament Asian Games ही रहने वाला है। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए अब शुरू कर देते हैं कंप्लीट Schedule. तो इंडियन टीम अपने कैंपेन की शुरुआत करेगी 24 सितंबर को उज्बेकिस्तान के खिलाफ और ये मुकाबला सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा। वहीं बात की जाए दूसरे मुकाबले की तो इंडियन टीम का दूसरा मैच 26 सितंबर को रहने वाला है सिंगापुर के खिलाफ और ये मैच सुबह साढ़े छह बजे रहेगा। तीसरा मैच 28 सितंबर को भारत का रहेगा जापान के खिलाफ और ये मैच शाम छह बज के पंद्रह मिनट पर स्टार्ट होगा। उसके बाद अगला मुकाबला 30 सितंबर को रहने वाला है पाकिस्तान के खिलाफ, जो कि शाम छह बजकर पंद्रह मिनट पर रहने वाला है। वहीं 2 अक्टूबर के दिन बांग्लादेश के खिलाफ भारतीय टीम हमें कम्पीट करती हुई नजर आएगी और ये मैच रहेगा दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर। तो ये था इंडियन मेंस टीम का कंप्लीट Schedule आप सभी के लिए। वहीं बात की जाए तो 2018 जकार्ता के अंदर भारत ने ब्रॉन्ज मेडल के साथ फिनिश किया था, तो हम उम्मीद करेंगे कि इस बार इंडियन टीम अपने मेडल का कलर चेंज करने के इरादे से ही इस बार के Asian Games में उतरेगी और होपफुली वो उसको चेंज करने में भी कामयाब रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी जल्द ही हम विमेंस टीम के Schedule की वीडियो भी आप सभी के लिए लेकर जुड़ जाएंगे। और बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.